आपका स्वागत है मैं रिया वैसे तो घर की सजावट के लिए कई ऐसे चीजे हैं जो वास्तु के हिसाब से अगर रखा जाए और सजाया जाए तो काफी फलदाई हो सकता है ऐसे में एक और चीज है जो काफी ज़्यादा शुब माना जाता है वो है मोर का पंक अगर मोर का पंक आप अपने घर में डेकोरीशन के लिस्ट में शामिल करती हैं तो इससे काफी ज़्यादा आपको लाभ मिलता है हिंदु मानिताओं में भी मोर पंक को बहुत ही शुब और महत्वपूर्ण माना गया है इसके साथ ही मोर पंक शुख सम्रिद्धी का संकेत माना जाता है स्रिक्रिश्न के साथ साथ कार्तिके और गनेश जी को मोर पंक अप्रिय है वास्तु सास्त्र के नुसार घरों में मोर पंक रखना भी शुब माना जाता है तो आईए आज हम आपको इस वीडियो में मोर पंख के कुछ उपाई बताने वाले हैं वास्तु के अनुसार किन दिशा में और किन घर में आपको मोर पंख रखना चाहिए इसके बारे में विस्तार से बताते हैं तो सबसे पहले धार्मिक मानिताओं के नुसार मोर्पंक में सभी देवी देवताओं का वास होता है इसलिए इसे घर में रखना बेहद शुब माना जाता है मोरपंख घर में रखने से सारे संकट दूर हो जाते हैं और साथ ही इसे दक्षिन पुर्वदिशा में रखना बेहधी सकरात्मक उर्जा और शुक्षांती वाला माना जाता है इसके अलावा फिजूल खर्ची से भी मोरपंख आपको निजात दिलाता है यदि आप फिजूल खर्ची अधिक करते हैं या फिर आपकी जेब में पैसे नहीं रुखते हैं तो आप मोरपंख घर, पुजा घर और तिजोरी में रख सकते हैं ऐसा करने से धन की देवता कुबेर का वास हमेशा बना रहता है और घर पर आर्थिक समस्याएं नहीं आती हैं मोरपंख से घर पर बरकत बनी रहती हैं इसके अलावा मधूरता का प्रतीक माना जाता है मोरपंख वास्तु के अनुसार मोरपंख मीठे संबंधों का भी प्रतीक माना जाता है कहा जाता है कि यदि कपल अपने बेडरूम में मोरपंख लगाएं तो उनके रिष्टे में मीठा पन बना रहता है इसके साथ ही लिविंग रूम में पुर्वदिशा की दिवार पर साथ मोरपंख का गुच्छा रखने से भी परिवार की सदस्यों में मिठास और अपना पन बना रहता है इसके अलावा आप मोरपंख अपने बच्चों के स्टडी रूम में भी लगा सकते हैं इसे बच्चों कमन पढ़ाई में एकागर रहता है वहीं अगर बात करें काल सर्प दोश की तो इससे भी आपको छुटकारा मिलता है कहा जाता है कि अधिकिसी की कुंडली में काल सर्प दोश के लिए भी मोरपंख उपाए कर सकता है काल सर्प दोश को दूर करने के लिए जा तक अपने तकीय के नीचे साथ मोरपंख रखते हैं तो इनसे उनको लाख मिलता है लगातार घर में आ रही परिशानियों से भी मोरपंख आपको छुटकारा दिला सकता है तो इसलिए आसे ही आप भी अपने घर के सजावट में मोरपंख को शामिल कर लें ताकि आपके जीवन में आ रही सार्त्री बाध हाई दूर हो जाए तो फिलाल के इतना ही आपको हमारे द्वारा दीगे जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करें जरूर बताएं चानल को सब्सक्राइब करें फेस्बू पेज को लाइक करें वीडियो देखनी के लिए आपका शुक्रिया